Good morning everyone, welcome to civil services study. UPPCS की टेस्ट सीरीज़ में Polity में 78 टेस्ट तक हो गया था, उसमें 20 क्वेश्चन हमने कवर कर लिए थे महान्यायवादी और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से। यह है टेस्ट नंबर 79, उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहां तक हो गया था। इसमें 25 प्रश्न हम कवर करेंगे, उसमें कुछ नियंत्रक और महालेखा परीक्षक से संबंधित प्रश्न बचे हैं, उनको कवर कर लेंगे। और संसदीय समितियां जैसे कि प्राकलन समिति, लोक लेखा समिति, सरकारी उपक्रम समिति इत्यादि को कवर करेंगे। और कुछ प्रश्न ऐसे कवर कर लेंगे जो भारतीय संसद की कार्यप्रणाली से संबंध रखते हैं, इंपॉर्टेंट है, यानी फिर ये टोटल इस टॉपिक से 45 प्रश्न हो जाएंगे। तो यहाँ तक हो गया था। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें से एक बनता है वो बनता है अविश्वास प्रस्ताव के बारे में। अविश्वास प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सही नहीं है। पहले भी हमने चर्चा की है अविश्वास प्रस्ताव पर जब संसद कवर कर रहे थे। तो देखिए, संविधान में अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख नहीं है। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। यह प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के कम से कम 100 सदस्यों का समर्थन आवश्यक है और लोकसभा के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्रिपरिषद त्याग पत्र दे देगी। इसमें ए करेक्ट है, बी करेक्ट है, डी करेक्ट है, लेकिन सी वाला इनकरेक्ट है क्योंकि 50 सदस्यों का समर्थन चाहिए ना कि 100। तो अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के कम से कम 50 सदस्यों का समर्थन आवश्यक है। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। देखिए, भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख है ही नहीं। अनुच्छेद 118 में उपबंध है कि संसद का प्रत्येक सदन अपनी प्रक्रिया और कार्य संचालन के विनियमन के लिए नियम बना सकेगा। अतः लोकसभा के नियम एक सौ अट्ठानवे में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव की प्रक्रिया के लिए नियम बनाया है। संविधान के अनुच्छेद 75(3 में उपबंध है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। अतः अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है। लोकसभा के सदस्यों के बहुमत द्वारा अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर मंत्रिपरिषद त्यागपत्र दे देगी। इसके विपरीत होता है विश्वास प्रस्ताव। विश्वास प्रस्ताव लोकसभा में सरकार द्वारा रखा जाता है। यह प्रस्ताव प्रधानमंत्री या उसकी मंत्रिपरिषद या उनमें से कोई एक सदस्य रख सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा में विश्वास मत खोए हुए मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नलिखित में से कोई स्टेटमेंट जो है वो गलत है। यहाँ पर 3 यहाँ पर करेक्ट होंगे और एक इनकरेक्ट होगा, उसी को ढूंढना है। किसी व्यक्ति को उप प्रधानमंत्री कहना केवल एक राजनीतिक निर्णय है। संविधान उप प्रधानमंत्री के अधिकारों का प्रावधान नहीं करता है। उप प्रधानमंत्री के उत्तरदायित्व का निर्धारण प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है, राष्ट्रपति के परामर्श पर। प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। कौन सा गलत है?
देखिए, पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा करेक्ट, चौथा वाला जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि उल्टा फुल्टा लिख दिया इसमें। राष्ट्रपति के परामर्श पर नहीं बल्कि प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। तो डी सही नहीं है। तो संविधान में उप प्रधानमंत्री के संबंध में कोई भी उपबंध नहीं है। राजनीतिक बाध्यताओं के कारण इसका प्रावधान संविधान से हटकर किया गया है। प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं, तो डी वाला स्टेटमेंट गलत। संविधान उप प्रधानमंत्री के लिए कोई उत्तरदायित्व या अधिकार का प्रावधान नहीं करता है। उप प्रधानमंत्री के उत्तरदायित्व का निर्धारण प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रिमंडल सचिवालय का काम नहीं है? मंत्रिमंडल की बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना, मंत्रिमंडलीय समितियों के लिए सचिवालय सहायता प्रदान करना, मंत्री मंत्रालयों को वित्तीय संसाधन का आवंटन करना, प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित करना। कौन सा एक कार्य मंत्रिमंडल सचिवालय का नहीं है? देखिए, मंत्रिमंडल की बैठकों के लिए सूची तैयार करता है, मंत्रिमंडल समितियों के लिए सचिवालय सहायता प्रदान करता है, प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित करता है, लेकिन सी नहीं है। मंत्रालयों को वित्तीय सहायता संसाधनों का आवंटन नहीं करता ये। तो सी वाला है गलत। मंत्रिमंडल सचिवालय के निम्नलिखित कार्य हैं कौन कौन से? प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित करना, मंत्रिमंडलीय बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना और वितरित करना, कार्यसूची से संबंधित दस्तावेजों का दस्तावेजों का वितरण करना और किए गए विचार विमर्श का रिकॉर्ड तैयार करना, मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णय के क्रियान्वयन की निगरानी करना भी। क्वेश्चन नंबर फोर है, नंबरिंग में काउंटिंग करेंगे तो ट्वेंटी फोर है। केंद्रीय सरकार के संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है? संविधान में उपबंध है कि समस्त कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से केवल लोकसभा के ही आसीन सदस्य होंगे। केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निर्देशाधीन काम करता है। पहले स्टेटमेंट में तो कई बार चर्चा हुई है हमने। अगर कोई मंत्री बनना चाहता है, केंद्रीय मंत्री बनना चाहता है, तो ऐसा नहीं है कि वो लोकसभा का ही सदस्य होगा, वो राज्यसभा का भी सदस्य हो सकता है। इवन किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तब भी तो वो मंत्री बन सकता है, बशर्ते उसको छः महीने के भीतर किसी सदन का सदस्य हो जाना है, चाहे लोकसभा का हो जाए या राज्यसभा का हो जाए। केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निर्देशाधीन काम नहीं करता। ये दोनों के दोनों गलत हैं, डी है इसका आंसर। तो संविधान प्रधानमंत्री या मंत्री बनने के लिए राज्यसभा के सदस्यों पर किसी प्रकार की रोक नहीं लगाता, अतः संसद के किसी भी सदन का सदस्य मंत्री बन सकता है। संविधान में उपबंध है कि यदि कोई मंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तो छः माह के भीतर उसे किसी सदन का सदस्य बन जाना है, अन्यथा छः महीने के बाद वो मंत्री नहीं रहेगा। केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय सीधे प्रधानमंत्री के अधीन होता है और इसका प्रशासनिक अधिकारी होता है कैबिनेट सेक्रेटरी, और कैबिनेट सेक्रेटरी जो होता है वो सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष होता है। यूपीएससी सिविल सेवा में प्रश्न पूछा जा चुका है कि सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष कौन होता है, तो कैबिनेट सेक्रेटरी होता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी के संदर्भ में कोई एक स्टेटमेंट गलत है। लोक लेखा समिति का मित्र मार्गदर्शक होता है वो, उसे लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है। उसके रिपोर्ट पर अंतिम रूप से कार्यवाही संसद द्वारा की जाती है। वह लोक लेखा समिति की बैठकों में भाग नहीं ले सकता। देखिए, लोक लेखा समिति की बैठक में भाग तो ले ही सकता है, क्यों नहीं ले सकता भाग? डी गलत है। तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में है, उसकी शक्तियाँ एवं कार्य 149 में है। संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में भाग ले सकता है, बिल्कुल। लोक लेखा समिति का मित्र और मार्गदर्शक इसको कहा जाता है, ठीक है। लोक लेखा समिति की कार्यवाही की मध्यस्थ मध्यस्थता जो है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा की जाती है। इंग्लिश में बोलते हैं इसको comptroller and auditor general, Hindi में नियंत्रक बोलते हैं, इंग्लिश में कंट्रोलर बोलते हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संघ और राज्यों की लोक निधियों के सभी खर्चों की लेखा परीक्षा करता है, इसलिए इसे लोक वित्त, लोक निधि का संरक्षक या अभिभावक कहा जाता है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यावन एक में उपबंध है कि कैग यानी सीएजी अपनी रिपोर्ट किसको सौंपेगा? राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति उसे संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखवाएगा। इस आधार पर सीएजी की रिपोर्ट पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी किसकी? संसद की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी या कैग की रिपोर्ट की समीक्षा करता है? लोक लेखा समिति, लेखा महानियंत्रक, मंत्रिमंडलीय सचिवालय, व्यय विभाग, केंद्रीय वित्त मंत्रालय का। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करती है लोक लेखा समिति। इंग्लिश में बोलते हैं इसको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपेगा, राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखवाते हैं, संसद उस रिपोर्ट को लोक लेखा समिति को सौंपती है और समिति जो है रिपोर्ट की समीक्षा करती है, सीएजी समिति की सहायता करता है, समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा अध्यक्ष को सौंपती है। ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा, कौन किसको दे रहा है, ये अलग अलग निकाल के प्रश्न बनाएगा एक एक नंबर में, मतलब चार चार विकल्प रख के। नंबर ट्वेंटी सेवन, लेखा परीक्षा बोर्ड के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, संसद, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। लेखा परीक्षा बोर्ड के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा। तो लेखा परीक्षा बोर्ड के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी के द्वारा की जाती है। इस बोर्ड की स्थापना भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग की अनुशंसाओं पर वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी। इसकी स्थापना नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कार्यालय के अंग के रूप में की गई। इसका एक अध्यक्ष होता है और दो होते हैं सदस्य।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की शक्तियों और कार्य के संबंध में उपबंध है? तो भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा, अनुच्छेद 148 में लिखा है, लेकिन उसकी शक्ति और कार्य है अनुच्छेद एक सौ उनचास में, तो सी है इसका आंसर। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनचास में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी की शक्ति और कार्य का उपबंध है। नंबर ट्वेंटी नाइन, कैग अपनी रिपोर्ट किसे सौंपता है? सीएजी अपनी रिपोर्ट किसको सौंपता है बताइए? लोकसभा अध्यक्ष को, राष्ट्रपति को, संसद को, महान्यायवादी को, राष्ट्रपति को। तो कैग अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है, राष्ट्रपति इस रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखवाते हैं और संसद की जो लोक लेखा समिति है इस रिपोर्ट पर विचार विमर्श करती है। यह समिति अपनी रिपोर्ट देती है लोकसभा में या लोकसभा अध्यक्ष को। संसदीय समिति आ गई है, इंपॉर्टेंट समिति है ये, कई बार प्रश्न बने एग्जाम में इससे। प्राकलन समिति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? वर्तमान में इस समिति की कुल सदस्य संख्या तीस है, जो कि सर्वाधिक है, जिसमें केवल लोकसभा के ही सदस्य शामिल होते हैं। इस समिति का अध्यक्ष हमेशा सत्ताधारी दल से होता है। इस समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। कोई मंत्री इस समिति का सदस्य हो सकता है। देखिए, प्राकलन समिति का सदस्य कोई मंत्री नहीं हो सकता, गलत है, डी वही सही है। तो प्राकलन समिति संसदीय स्थायी वित्त समिति है, संसद की एक स्थायी वित्त समिति है जिसका गठन हुआ था पहली बार 1950 में तत्कालीन प्रधानमंत्री, तत्कालीन वित्त मंत्री जॉन मथाई की सिफारिश पर। वर्तमान में इस समिति में कितने सदस्य हैं? तीस सदस्य। और मूलतः इसमें कितने थे? पच्चीस सदस्य हुआ करते थे, किंतु उन्नीस सौ छप्पन में इसकी सदस्य संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी गई? तीस कर दी गई और अभी तक इसमें तीस ही हैं, जिसमें केवल लोकसभा के होते हैं सारे के सारे, राज्यसभा का इसमें कोई नहीं होता। और इस समिति का अध्यक्ष हमेशा सत्ताधारी दल से चुना जाता है। लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सदस्यों में से अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं। तो इस समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। कहाँ से? लोकसभा के अध्यक्ष में से, लोकसभा के सदस्यों में से। कोई मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं हो सकता। इस समिति का कार्यकाल कितना? एक वर्ष का। इसके सदस्यों का चुनाव प्रतिवर्ष लोकसभा द्वारा अपने सदस्यों में से समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर एकल संक्रमणीय मत द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? तो तीस सदस्य, तीसों के तीसों लोकसभा के सर्वाधिक, और यह है प्राकलन समिति, ऑप्शन नंबर बी। तो प्राकलन समिति इंग्लिश में इसको बोलते हैं एस्टिमेट्स कमेटी। प्राकलन समिति, इसमें कुल सदस्य तीस होते हैं जो सभी लोकसभा के सदस्य होते हैं। ऑप्शंस में और दूसरी समितियां थीं जैसे कि लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा के, सात राज्यसभा के, एक है सरकारी उपक्रम समिति।
इसमें भी बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा के, सात राज्यसभा के। एक होती है याचिका समिति, इसमें लोकसभा से पंद्रह होते हैं, राज्यसभा से दस होते हैं, टोटल पच्चीस होते हैं। यह एक जाँच समिति है याचिका समिति, और यह समिति विधेयकों, सार्वजनिक महत्व के मामलों पर दायर याचिकाओं एवं आवेदनों पर विचार करती है। इसे आवेदन समिति भी कहते हैं, याचिका समिति को। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर आ जाइए। सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। सूची एक में है संसदीय समितियां, सूची दो में है वो किस प्रकार की समिति है, जैसे कि लोक लेखा समिति कैसी समिति है, कार्यकारी है, वित्त है, स्टैंडिंग है, तदर्थ है। ऊपर था तो किसी एक्सप्लेनेशन में लोक लेखा समिति एक वित्त समिति है, ठीक है। तो नीचे ऑप्शंस भी देखते चलेंगे किससे एलिमिनेट हो रहा है, एक से कट रहा है क्या। तो वित्त समिति हो गई लोक लेखा समिति। याचिका समिति कैसी है? याचिका समिति, याचिका समिति है एक कार्यकारी समिति। याचिका समिति हो गई कार्यकारी समिति। स्टॉक बाजार स्कैम संयुक्त समिति ये हो गई तदर्थ समिति, और वित्त विभागीय समिति हो गई स्टैंडिंग समिति। तो ए का थ्री कितने में है? जहाँ जहाँ ए का थ्री नहीं है उसको हटा दीजिए। ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन, डी का टू, बी है इसका आंसर। तो सही मिलान कुछ इस प्रकार से: लोकलेखा समिति, वित्त समिति, याचिका समिति, कार्यकारी समिति, स्टॉक बाजार स्कैम समिति, तदर्थ समिति, विभागीय समिति, स्टैंडिंग समिति। क्वेश्चन नंबर तेरह यानी थर्टी थ्री नंबर का यह प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकलन समिति की अधिकारिता को बताते हैं, यानी एस्टिमेट्स कमेटी की अधिकारिता को बताते हैं। यह प्रशासन में दक्षता और मितव्ययिता लाने की वैकल्पिक नीतियां सुझाती है। यह परीक्षा करती है कि प्राकलन में जो नीति निर्धारित की गई है उसकी सीमाओं में रहते हुए धन अच्छी तरह लगाया गया है या नहीं। यह सुझाव देती है कि संसद में अनुमान किस तरह प्रस्तुत किया जाए। देखिए तीनों के तीनों कथन प्राकलन समिति की आधिकारिता को बताते हैं, तो ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, तो डी है इसका आंसर। तो उपरोक्त तीनों कथन प्राकलन समिति की आधिकारिता को बताते हैं। इस समिति को मितव्ययिता समिति भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, लोक लेखा समिति के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही है? इस समिति द्वारा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा के वार्षिक प्रतिवेदनों की जांच संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व की जाती है। यह समिति अपनी रिपोर्ट भारत के राष्ट्रपति को सौंपती है और राष्ट्रपति उसके प्रतिवेदनों को संसद के समक्ष रखवाता है। इस समिति के द्वारा केंद्र सरकार के विनियोग एवं वित्त लेखाओं की जांच की जाती है। सारे के सारे सही हैं। ये सारे के सारे सही तो नहीं हो सकते क्योंकि यह समिति अपनी रिपोर्ट लोकसभा में देती है, लोकसभा के अध्यक्ष को देती है, ना कि राष्ट्रपति को, तो गलत हो गया दूसरा स्टेटमेंट। पहला इसकी वजह से गलत हो गया, पूर्व, पूर्व नहीं बाद में, क्योंकि सी वाला इसमें सही है, केवल सी है इसका आंसर।
तो कथन एक और दो गलत हैं। लोक लेखा समिति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के वार्षिक प्रतिवेदनों की जाँच करती है, किंतु राष्ट्रपति द्वारा सदन में, संसद में रखवाने के पश्चात, न कि पहले। यह समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा में या लोकसभा अध्यक्ष को सौंपती है, न कि राष्ट्रपति को। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति उसकी रिपोर्ट को संसद में रखवाता है। संसद उस प्रतिवेदन को लोकलेखा समिति को सौंपता है। इस समिति के द्वारा केंद्र सरकार के विनियोग एवं वित्त लेखों, लेखाओं की जाँच के साथ साथ लोकसभा में प्रस्तुत किसी अन्य लेखा की भी जाँच की जाती है। ये सारे की सारे एक्सप्लेनेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, सार्वजनिक उपक्रम समिति है एक, उसके बारे में कौन सा सही है? इस समिति की स्थापना स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात की गई। इस समिति में सदस्यों की कुल संख्या पच्चीस होती है। इस समिति का अध्यक्ष राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य हो सकता है। इस समिति का कार्यकाल दो वर्ष का होता है। सार्वजनिक उपक्रम समिति यानी इंग्लिश में हो गई है पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी। तो एक साल ही होता है दूसरी समितियों की तरह इसका कार्यकाल। इस समिति का अध्यक्ष केवल राज्यसभा का सदस्य हो सकता है, लोकसभा का नहीं। केवल लोकसभा का सदस्य हो सकता है, राज्यसभा का नहीं, तो ये भी गलत हो गया। इस समिति में सदस्यों की कुल संख्या होती है बाईस, पंद्रह लोकसभा से, सात राज्यसभा से। इस समिति की स्थापना स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात की गई, ये ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में की गई। तो सार्वजनिक उपक्रम समिति यानी पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी संसद की एक स्थायी वित्त समिति है जिसका गठन प्रतिवर्ष संसद द्वारा समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर एकल संक्रमणीय मत के आधार पर किया जाता है। कोई मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं बन सकता लोकलेखा की तरह। इस समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा लोकसभा सदस्यों में से नियुक्त किया जाता है। इस समिति का गठन हुआ था कृष्ण मेनन समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ चौंसठ में, यानी स्वतंत्रता के बाद, देश की आज़ादी के बाद। प्रारंभ में इस समिति में पंद्रह सदस्य थे, जिसमें दस लोकसभा से और पाँच राज्यसभा के। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में इस समिति के सदस्य संख्या बढ़ाकर बाईस कर दी गई, पंद्रह लोकसभा से, सात हो गए राज्यसभा से। इस समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में कौन सी सूची शामिल नहीं है? आकस्मिक सूची, समवर्ती सूची, संघ सूची, राज्य सूची। आसान सा प्रश्न है ये तो। भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां हैं, बारह की बारह आपको याद रखनी है, किसमें क्या है सब पता होना चाहिए। तो आकस्मिक सूची जैसी कोई सूची नहीं है सातवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। अब एक प्रश्न है ये, जो संसद है, हमारी पार्लियामेंट है, वो राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। कैसे बनाएगी कानून? राज्य सूची के विषय पर वैसे तो राज्यसभा कानून बनाती है, ठीक है, यानी राज्य, लेकिन संसद भी कानून बना सकती है। कैसे बनाएगी वो? यदि राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित संकल्प द्वारा घोषित करती है कि राज्य का विचाराधीन विषय राष्ट्रीय महत्व का है तो ठीक है, सी है इसका आंसर। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत राज्यसभा यदि उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा समर्थित संकल्प द्वारा घोषित करती है कि राष्ट्र हित में ऐसा करना आवश्यक है या समीचीन है तो संसद भारत के संपूर्ण भाग या उसके किसी भाग के लिए कानून बना सकती है और इस कानून की अवधि एक वर्ष की होती है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, लोकलेखा समिति पहली बार कब अस्तित्व में आई? यानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पहली बार कब अस्तित्व में आई, उसी की बात हो रही है जिसमें बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा के, सात राज्यसभा के। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। पहली बार आई थी यह भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। तो लोकलेखा समिति भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत वर्ष 1921 में पहली बार अस्तित्व में आई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर आ जाइए। संसद की कार्यप्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? संसद के प्रत्येक सदन को यह शक्ति है कि वह अपनी कार्यवाहियों को नियंत्रित एवं विनियमित करे। संसद के प्रत्येक सदन को, संसद के प्रत्येक सदस्य को सदन के भीतर बहस और कार्यवाही करने की स्वतंत्रता प्राप्त है। संसद के प्रत्येक सदन में जो कुछ भी कहा जाता है या किया जाता है, न्यायालय उसकी जाँच नहीं कर सकता। संसद के प्रत्येक सदन को बहस एवं कार्यवाही को प्रकाशित करने का तो अधिकार है, किंतु अन्य व्यक्तियों को प्रकाशन से रोकने का अधिकार नहीं है। देखिए, पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, लेकिन चौथा वाला करेक्ट है। बिल्कुल, अन्य व्यक्तियों को प्रशासन, अन्य व्यक्तियों को प्रकाशन से रोकने का अधिकार है उसको, क्यों नहीं है? है, बिल्कुल है। तो डी गलत है, वही आंसर है। देखिए, संसद के प्रत्येक सदन को बहस एवं कार्यवाहियों को प्रकाशित करने का अधिकार है तथा अन्य व्यक्तियों को प्रकाशन से रोकने का अधिकार है। बाकी ऊपर के तीनों करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर आ जाइए। लोकसभा और राज्यसभा की समान शक्तियाँ किस क्षेत्र में हैं? ठीक है, समान होने चाहिए बिल्कुल, मतलब उन दोनों के बिना वो कानून नहीं बन सकता। तो पहला है नई अखिल भारतीय सेवाएँ गठित करने के संबंध में। नई अखिल भारतीय सेवाएँ गठित करने के संबंध में जो अनन्य शक्ति है वो केवल राज्यसभा के पास है। अनुच्छेद तीन सौ बारह में इसका उपबंध है, तो ये तो हुआ नहीं। राष्ट्र हित में राज्य सूची के विषय में विधि बनाना, ये भी राज्यसभा के पास ज़्यादा शक्ति है। भले ही संसद बना सकती है, लेकिन जो ज़्यादा शक्ति है वो तो राज्यसभा के पास है। कटौती प्रस्ताव प्रस्तुत करने के विषय में ये केवल लोकसभा के पास है। संविधान संशोधन, संविधान संशोधन बिना लोकसभा और राज्यसभा के नहीं हो सकता, तो दोनों की समान शक्तियाँ किसमें? संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में। अगर यहाँ धन विधेयक होता तभी लोकसभा हो जाता।
तो संविधान में संशोधन करने के लिए संसद के दोनों सदनों की समान शक्ति है। दोनों सदनों द्वारा पारित होने पर ही संविधान संशोधन माना जाएगा, अन्यथा नहीं। इसलिए इसमें संयुक्त बैठक का प्रावधान भी नहीं है। जब हम संसद करा रहे थे, सब कवर कराया था ये, और इसे भारत का राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भी नहीं लौटा सकता। इसे किसे? संविधान संशोधन विधेयक को। वकील अखिल भारतीय सेवाएं अनुच्छेद 312 और राष्ट्र हित में राज्य सूची पर कानून बनाने का राज्यसभा का जो विशेषाधिकार है वो अनुच्छेद दो सौ उनचास। ठीक है, तो ये जो है राज्यसभा ही कर सकती है। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, याद रखिएगा, दो सौ उनचास और तीन सौ बारह भी। अनुदान की मांग पर कटौती प्रस्ताव केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, राज्यसभा के पास उसकी शक्ति नहीं है। एक और प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। भारत के किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन करने के लिए संसद सशक्त है। भारत के किसी वर्तमान राज्य की सीमाओं में परिवर्तन करने से संबंधित कोई विधेयक केवल राज्यसभा में तथा केवल भारत के राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही स्थापित किया जा सकता है, पूरा स्थापित किया जा सकता है, यानी इंट्रोड्यूस। देखिए पहला तो सही है, दूसरा वाला गलत है, राज्यसभा भी तो है उसमें। तो उपरोक्त में से कथन दो सही नहीं है, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद तीन में उपबंध है कि भारत के किसी वर्तमान राज्य की सीमा में परिवर्तन करने से संबंधित कोई विधेयक संसद के किसी भी सदन में राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही पूरा स्थापित किया जाएगा, चाहे वो लोकसभा में कर लो या राज्यसभा में, ऐसा नहीं है कि केवल लोकसभा में। बाकी संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद यानी हमारी पार्लियामेंट नए राज्यों के निर्माण को वर्तमान राज्यों की क्षेत्र सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने के लिए सशक्त है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, राज्यों के सृजन तथा उन्मूलन के संदर्भ में अनन्य अधिकारिता किसके पास है? राज्यों का सृजन करना हो या उन्मूलन करना हो तो अनन्य अधिकारिता जो है वो है हमारी पार्लियामेंट के पास यानी संसद के पास। तो राज्यों के सृजन तथा उन्मूलन के संबंध में संसद के पास विशेषाधिकार है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री क्या है? भारतीय संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। भारतीय संसद जो है वो राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में कितनी सूचियां? तीन सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो वो राज्य सूची पे संघ में तो बनाएगी संघ सूची में, लेकिन राज्य सूची में भी कानून बना सकती है। कैसे बनाएगी? अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी बनाने हेतु संबंधित राज्यों की सहमति से बना सकती है। राष्ट्रीय आपातकाल लागू होने की स्थिति में बना सकती है। राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू होने की स्थिति में बना सकती है। राष्ट्र हित में जब राज्यसभा दो तिहाई सदस्यों से प्रस्ताव पारित करे तो। ये तो देख ही लिया था हमने, इससे तो बना ही सकती है। क्या इनसे भी बना सकती है? इन सबसे बना सकती है, इन सारी स्थितियों में बना सकती है भारतीय संसद राज्य सूची के विषय पर कानून। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सारे के सारे याद रखिएगा। डी है इसका आंसर वन टू थ्री।
ठीक है, तो उपरोक्त सभी करारों, अंतर्राष्ट्रीय करारों समझौतों को प्रभावी बनाने के लिए भारतीय संसद संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत कानून बना सकती है। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए उनकी सहमति से संसद राज्य सूची के विषय पर संविधान के अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत कानून बना सकती है। और राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू होने की स्थिति में संसद संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तावन के तहत राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। इंपॉर्टेंट आर्टिकल भी है, स्टेट पीसीएस में ज़्यादा अनुच्छेद रखकर ही पूछ लेता है। यदि राज्यसभा राष्ट्र हित में दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है तो संसद संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत राज्य सूची के विषय में कानून बना सकती है। यदि राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा प्रवर्तन में हो तो संसद संविधान के अनुच्छेद 250 के तहत कानून बना सकती है। क्वेश्चन नंबर 44, और यह प्रश्न as it is UPSC civil सेवा में पहले पूछा जा चुका है। अंतर्राष्ट्रीय संधियों को 2013 में पूछा था यह प्रश्न। अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग या संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई कानून बना सकती है। फिर से सुन लीजिए, अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ जो होती हैं ना, उनको भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद यानी पार्लियामेंट कोई कानून बना सकती है। कैसे बनाएगी? सभी राज्यों की सहमति की आवश्यकता होगी क्या उसमें? संबंधित राज्य की सहमति की आवश्यकता होगी, मतलब उस की सीमा लग रही हो किसी राज्य की, बिना किसी राज्य की सहमति से या कम से कम आधे राज्यों की सहमति से। अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भाग पर भाग में लागू करने के लिए संसद कोई कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति से। ठीक है, सी है इसका आंसर। संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन में यह प्रावधान है कि संसद अंतर्राष्ट्रीय करारों को या संधियों को या समझौतों को प्रभावी बनाने के लिए भारत के संपूर्ण क्षेत्र, संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए कोई भी कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति से। क्वेश्चन नंबर 45, ये प्रश्न ऐसे ही पूछा जा सकता है, वो अनन्य अधिकारिता वाला। और अंतिम प्रश्न है ये, और 25 प्रश्न कंप्लीट हो जाएँगे इसके बाद। इसके बाद हम राज्य के विधानमंडल को कवर कर लेंगे जल्दी से, अगला जो टेस्ट वीडियोज़ होगा, और फिर कुछ प्रश्न संवैधानिक विकास के भी देख लेंगे। तो राज्यसभा की अनन्य अधिकारिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नई अखिल भारतीय सेवा को सृजित करने के संदर्भ में राज्य सूची में वर्णित किसी विषय पर कानून बनाने के लिए संसद को प्राधिकृत करने के संबंध में, यानी वही अनुच्छेद दो सौ उनचास है और ये ऊपर का अनुच्छेद 312 है। ठीक है, तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो राज्यसभा का दो विषयों में अनन्य अधिकारिता है अथवा राज्यसभा का विशेषाधिकार कह लो उसको। एक तो अखिल भारतीय सेवाओं में अनुच्छेद 312 और राज्यसभा राज्य सूची में वर्णित किसी विषय पर कानून बनाने के लिए संसद को अधिकृत कर सकती है, अनुच्छेद दो सौ उनचास है वो। तो ट्वेंटी प्रश्न, ट्वेंटी फाइव प्रश्न ये बड़े इंपॉर्टेंट थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार।
धन्यवाद। देखिए, इस लेवल तक के प्रश्न अगर अच्छे से आपने प्रैक्टिस कर ली तो किसी भी एग्ज़ाम में, किसी भी छिटपुट एग्ज़ाम में या स्टेट पीसीएस तक के लेवल में इनको करेक्ट कर लोगे। धन्यवाद।